नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. दोस्तों हमारे देश के अंदर आप लोग देख रहे होंगे कि बिजनेस किस तरह से ग्रो कर रहे हैं। जो छोटी-छोटी कंपनियां थी वो बड़ी-बड़ी कंपनियों के अंदर कन्वर्ट हो चुके हैं। जो छोटे-छोटे स्टार्टअप थे उन्होंने इधर बड़ा रूप ले लिया और इसी की तर्ज के ऊपर जो हमारा देश आगे बढ़ रहा है। लेकिन कई बारी हमारी ज़िंदगी के अंदर जो थोड़ा सा कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाता है। मैं एक एग्जाम्पल से समझा-, समझाता हूँ। मान के चलिए मेरे हाथ में दोस्तों दो मैंगो है और दोनों मैंगो में से मुझे एक मैंगो चाहिए और मेरे पास यही ऑप्शन है कि भैया इन दो मैंगो में से मैं सिर्फ एक ही मैंगो ले सकता हूँ। अब मुझे कन्फ्यूजन हो जाएगा भैया क्योंकि इधर मैंगो मुझे सेम ही दिखाई दे रहे हैं तो कौन सा मैंगो मेरे को लेना चाहिए। लेकिन इधर मेरी जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उसको मैं कैलकुलेट करके मुझे जो इन दोनों मैंगो में से एक मैंगो चूज करना पड़ेगा। और आपकी भी लाइफ में इस तरह से कई बार प्रॉब्लम या इस तरह से कन्फ्यूजन आ जाता होगा कि आपको दो ऑप्शन मिल जाते होंगे और उनमें से एक ऑप्शन आपको चूज करना पड़ता होगा, तो आपको थोड़ी सी ये प्रॉब्लम कन्फ्यूजन सा हो जाता होगा कि मुझे क्या चूज करना चाहिए। लेकिन दोस्तों इधर आपको घबराने की जरूरत नहीं है, आपको सिंपली आपकी जो बेसिक नीड्स है, आपकी रिक्वायरमेंट है, उसको थोड़ा सा कैलकुलेट करना है और उसके बाद आप ईजिली वे में आप जो ऑप्शन है वो चूज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप कोई इंटरप्रेन्योर है, अगर आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या ऑलरेडी आपका कोई बिजनेस है उसको एक्सपेंड करना चाहते हैं, तो इधर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं। सबसे पहले आ जाता है दोस्तों Business Loan, उसके बाद आ जा-, आ जाता है Overdraft. दोनों प्रोडक्ट हैं, आपकी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट पूरी करने में मदद करते हैं, साथ में आपको फंडिंग में भी हेल्प करते हैं। लेकिन इनका दोस्तों जो नेचर है और जो फीचर है वो अलग-अलग है। दोस्तों जब हमारे सामने दो ऑप्शन रहते हैं तो एक कंफ्यूजन आ जाता है हमारे दिमाग में, भैया इन दोनों ऑप्शन में से हमें कौन सा ऑप्शन चूज करना चाहिए। दोस्तों ये डिपेंड करता है हमारी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट पर, उसी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट के आधार पर हमें चूज करना रहता है। चलिए हम इसको एक्सप्लेन में डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों जो एक Business Loan रहता है वो एक अनसिक्योर्ड लोन रहता है जो हमारी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है उसको कवर करता है। Business Loan एक अनसिक्योर्ड लोन तो है ही है, जो हमारे जो बिजनेस के एक्सपेंस हैं, मीटिंग वर्किंग कैपिटल की नीड्स है, लैंड या प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, मशीनरी खरीदने के लिए, स्टाफ हायर करने के लिए, एम्प्लॉय की ट्रेनिंग के लिए, रॉ मटेरियल लेने के लिए, स्टॉक बढ़ाने के लिए उसमें यूज होता है। और बहुत से हमारे जो फाइनेंशियल की रिक्वायरमेंट है Business Loan के द्वारा इधर कवर होता है। हमारा जो सेकंड ऑप्शन है वो आ जाता है Overdraft. आप सिंपली Overdraft को समझिए, जैसे इसके नाम में ही है Overdraft, यानी कि एक जो क्रेडिट फैसिलिटी है वो बैंक के द्वारा या जो क्रेडिट इंस्टीट्यूट्स है उनके द्वारा इधर प्रोवाइड की जाती है। इसके अंदर Overdraft के अंदर जो हम पैसा विड्रॉल कर सकते हैं, जिस, जिस समय जो हमारे जो करंट अकाउंट में अगर जीरो बैलेंस रहता है, ये सिंपली आप कभी भी विड्रॉल कर सकते हो। ये जो Overdraft है क्रेडिट आप इमरजेंसी या शॉर्ट टर्म बिजनेस रिक्वायरमेंट के लिए यूज कर सकते हो। इसमें जो इंटरेस्ट रेट है या जो Overdraft की जो फीस रहती है वो जो आपका कोई भी जो बैंक है या जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट है वो डिसाइड करता है कि इसके ऊपर जो कितना इंटरेस्ट रेट है या फिर कितनी इसकी फीस लेनी है। यानी जो Overdraft का अगर हम ओवरऑल समझते हैं भैया, एक लिमिट हमें डिसाइड कर दी जाती है बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट द्वारा कि इस लिमिट के हिसाब से आप कभी भी इसके अंदर से आप जो पैसे है वो विड्रॉल कर सकते हो और अपनी बिजनेस की रिक्वायरमेंट को कंप्लीट कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने जो दोनों ऑप्शन है इधर एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन अभी इन दोनों ऑप्शन के बीच में यानी कि भैया Business Loan और Overdraft के बीच में क्या-क्या डिफरेंस है वो भी हम इधर देख लेते हैं। जो Business Loan है दोस्तों, जो बोरोवर का एक तरह का कैपिटल है जबकि जो Overdraft है वो एक क्रेडिट लाइन है। अगर हम इंटरेस्ट रेट की बात करें तो Business Loan जितना हमारा सैंक्शन होता है पूरे लोन के ऊपर जो है इधर हमारा जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है यानी ब्याज लगता है, लेकिन Overdraft में जितना हम जो पैसा विड्रॉ करते हैं उसी अमाउंट के ऊपर जो है हमारा इंटरेस्ट लगता है। जबकि अगर हम देखें कि भैया जो Business Loan है वो एक तरह का दोस्तों जो लॉन्ग टर्म के लिए हम यूज करते हैं, जबकि जो Overdraft है हम शॉर्ट टर्म के अंदर यूज करते हैं। रीपेमेंट अगर हम देखते हैं Business Loan का जो हमें ईएमआई पेमेंट करना पड़ता है कि जैसे जो महीने का हर महीने हम ईएमआई पेमेंट करते हैं, लेकिन अगर हम बात करें Overdraft का तो वो बैंक के अंदर जो डिपॉजिट करवाना पड़ता है, किसी भी फॉर्म में हम डिपॉजिट करवा सकते हैं। दोस्तों हम रेट ऑफ इंटरेस्ट देखते हैं तो Business Loan के ऊपर जो इंटरेस्ट है हमारा मंथली कैलकुलेट होता है, लेकिन जो Overdraft है उसके ऊपर जो इंटरेस्ट है इधर डेली कैलकुलेट होता है। दोस्तों जो Business Loan है एक वाइबल ऑप्शन माना जाता है कि भैया जब लोन की अमाउंट हमें ज़्यादा चाहिए यानी हाई लोन अमाउंट चाहिए और लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए, जिसके अंदर जो Business Loan है बेटर माना जाता है। आपने भी दोस्तों देखा होगा जो बहुत सारी बैंक और एनबीएफसी कंपनियां जो फिक्स्ड रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर जो Business Loan प्रोवाइड करती है, और इधर हमारा जो एक टेनर सेट कर दिया जाता है कि भैया हमारा जो ईएमआई है या फिर टाइमिंग सेट कर दिया जाता है और उसके हिसाब से हमें जो Business Loan मिलता है और उसी पीरियड के हमें अंदर जो है Business Loan इधर वापस करना रहता है। जबकि Overdraft में आप बिना किसी इंटरेस्ट के भी अवेल कर सकते हैं। और दोस्तों जो शॉर्ट टर्म मॉनेटरी डिमांड है वो भी इधर सेटिस्फाई है हो जाती है। दोस्तों जो Overdraft है इसके अंदर जो फ्लेक्सिबल रीपेमेंट के जो ऑप्शन भी होते हैं, इंटरेस्ट रेट जो डिपेंड करता है Overdraft का वो अलग-अलग रहता है, किसी का जो ज़्यादा रहता है। लेकिन अगर हम ओवरऑल देखते हैं जो Overdraft है उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है जो काफ़ी हाई रहता है Business Loan की अपेक्षा। दोस्तों अब आप लोग सोच रहे होंगे भैया जो ये Overdraft है इसको अवेल कैसे करें। इसके लिए सिंपली जो Overdraft की फैसिलिटी को अवेल करने के लिए जो एप्लीकेंट है उसको एक जो रिटर्न रिक्वेस्ट है बैंक में देनी पड़ती है, उसके बाद जो क्रेडिट फैसिलिटी है उसको रिन्यू करने के लिए रिक्वेस्ट देनी पड़ती है। सिंपली जो इधर Overdraft मिल जाता है। दोस्तों जो Overdraft है उसको रिवॉल्विंग लोन भी बोलते हैं, यानी कि जैसे आपको Overdraft मिल गया, आपने यूज़ किया, उसके बाद उसकी रीपेमेंट कर दी, फिर यूज़ किया, फिर रीपेमेंट कर दी, यानी इसको एक रिवॉल्विंग लोन भी बोलते हैं। सिंपली Overdraft ऐसे इधर से अवेल हो जाता है। लेकिन जो इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है यानी कितना ब्याज लगेगा जो आप Overdraft को यूज करेंगे, ये हर एक बैंक के ऊपर अलग-अलग डिसाइड होता है और उसी रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर इधर जो Overdraft है आप अवेल करते हो। दोस्तों अगर फाइनली हम वीडियो के कंक्लूजन में पहुंचे और संक्षिप्त में बात करें, जो Overdraft है वो एक क्रेडिट लाइन है जो हमारे जो शॉर्ट टर्म के लिए हम इसको यूज कर सकते हैं, बिजनेस के लिए शॉर्ट टर्म में यूज कर सकते हैं। जबकि जो Business Loan है हमारे लॉन्ग टर्म के अंदर इधर जो यूज में आते हैं, अपने बिजनेस को बड़ा करने के लिए इधर काम आते हैं। एंड दोस्तों जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट के अगर डिपेंड करता है कि भैया कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज रहेगा, ये अलग-अलग उसके ऊपर डिपेंड करता है। और दोस्तों अगर आपको भी Business Loan या Overdraft की रिक्वायरमेंट है या जरूरत है तो आप जो Piramal Finance की वेबसाइट पर चेक कर सकते हैं और उधर दोस्तों जो उनके जो टीम है उनके द्वारा कंसल्टेंसी है, यानी आप जो उधर पूरी जानकारी है उधर से ले सकते हैं।
उनके जो फाइनेंस एक्सपर्ट हैं आपके सारे जो क्वेश्चन हैं उनके आंसर देने के लिए रेडी रहते हैं 24/7। कभी भी आप इधर जो इनकी वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया। आप उधर से क्लिक करके जो पूरी इन्फॉर्मेशन है कि आपको कौन सा लोन चाहिए, किस तरह का आपको जो है क्रेडिट फैसिलिटी चाहिए, Overdraft चाहिए, Business Loan चाहिए, शॉर्ट टर्म के, लॉन्ग टर्म के लिए, यानी हर तरह का जो बिजनेस का सोल्यूशन है आपको इधर Piramal Finance पे मिल जाएगा, जिसका लिंक मैंने इधर जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया। और इधर आप स्क्रीन के ऊपर भी देख रहे होंगे कि भैया इधर बहुत सारे जो ऑफर है Business Loan के आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आज ही दोस्तों अगर आप अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या ऑलरेडी आपका कोई बिजनेस है उसको एक्सपेंड करना चाहते हैं, तो फाइनली मैं आपको रिकमेंड करूंगा Piramal Finance. उधर से आप Overdraft, Business Loan, जिस भी तरह की आपकी रिक्वायरमेंट है उसको कंप्लीट कर सकते हैं। तो आज ही आपके जो बिजनेस की जो रिक्वायरमेंट है उसकी जर्नी स्टार्ट कीजिए Piramal Finance के साथ, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फाइनली दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। फिर मिलेंगे इसी तरह वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।